मेरा नाम मोहित है और मैं खुद यहां पे मोहित हो रहा हूँ लिटरली मैं बता रहा हूँ आपको मंत्र मुग्द करने वाला ये दृष्य है अपने आंखों के सामने ये कार्रे होता देखना अपने आप में प्रभू एक लीला है प्रभु की लीला के शाक्शी होना कि ये कार्य होना, प्रभु की मрजिस के भिना इस संबब नहीं है जो अंदर बैठे हैं ना मंती बेहर जी यो ऐसी किरपा करते हैं, ऐसी किरपा कि मैं सच बता रहा हूं आपको ये आप सामने शाक्षा देख सकते हैं आपका मेरी चानल पर और आप देख रहे हुए मौहित व्लॉग्स आज मैं जहाँ पे हूँ वो आपको मेरे चौहरे पर प्रसननता देखकर पता चल रहा होगा और मेरे बैक्ग्डाउंड में कि मैं कहाँ पे उगा हूँ मैं हूँ इस टाइम पर मोती कुण पे आप सबने जो हमें सयोग किया आप सबने जो हमें सेवा दी उस सेवा से जो हमने कार्य इहां पर आरंब कराया और वो कार्य कितना हुआ है आज मैं उसी का अपडेट आपको इस वीडियो में दूँगा आप आगे देखेंगे कितना काम हो चुका है और आप सबकी सेवाओं से कितना काम आगे अभी और होगा तो चलिए मैं आपको सामने की तरफ से दिखाता हूँ कि आप सबकी सेवा से कितना कार्रे हुआ है अभी सामने आप देखेंगे सबसे पहले तो आप ये नजारा देखिए मेरे पास शब्द नहीं है इस टाइम पर मंतर मुग्द होने वाला नजारा है ये मेरा नाम मोहित है और मैं खुद यहाँ पर मोहित हो रहा हूँ लिटरली मैं बता रहा हूँ आपको क्योंकि ये इस्थान सच में अपने आप में ये कार्रे होते देखना और इस कार्रे की जो शेप आ रहे है हमारे कुंड की वो अपने आप में इतना सुंदर है कि मैं बता नहीं सकता लास्ट एर हम जब इस गाट को कंप्लीट करा रहे थे इस गाट को कंप्लीट कराते कराते हम जिसे कहते हैं खो गए थे इतना सुंदर ये नजारा था कि मन नहीं कर रहा था यहां से नजर हटाने का अब आप सामने देखेंगे अब उस तरफ में material वहाँ पे डाल दिया गया है concrete अब machine को आगे shift करके आगे की तरफ जो है concrete डाला जाएगा literally मैं बताऊं आपको मंत्र मुग्द करने वाला ये द्रिश्य है अपने आखों के सामने ये कार्रे होता देखना अपने आप में प्रभू एक लीला है प्रभू की लीला कर शाक्षी होना क्योंकि ये कार्रे होना प्रभू की मर्जिस के बिना इस संबब नहीं है और आज भी चत्र शाओ भगवान की ऐसी चाओ है हमारे उपर के कहीं पर भी सूरज नहीं है और यहां पर आने के बाद जब भी मैं आता हूं दर्शन करने परिशानियां हो जाती है कभी कबार शूट करते हैं गर्मी लगती है गर्मी का टाइम है लेकिन मोती बिहरी जी जो अंदर बै कहीं पर भी चाओ नहीं है मशीन चालो दुबारा हो चुकी है कहीं पर भी चाओ नहीं होती है पेड़ों के नीचे हमें बैठना पड़ता था और भगवन ऐसी किरपा करते हैं कि हमें आशरे दे रहते हैं वो चाओ दे रहते हैं ऐसी किरपा है मैं आपको थोड़ा सा आगे जाके दिखाता हूँ कि कारेक कितना हुआ है हमें इसके लिए ये समझ में नहीं आरा कपता की मार्ग मिलेगा इनफेक्ट जिस पेड के लिए मैंने आप सभी से कहा था कि यहां पर हम आप सब की सेवा लगाएंगे यहां पर भी कहीं पर भी नोने रिस्ता नहीं दिया नहीं इस सीच को कवर खुद किया कि जिससे ये पेड बच सके लेकिन मोती बहरी जी ये रक्षा करेंगे इस रक्ष की और ये अफसर भी देंगे कि हम यहां पर सेवा लगा पाएं हमें परिकर्मा के लिए जब इस्थान नहीं मिला जगा नहीं मिली तब हमने मूव किया आप सब की सेवा हो के चलते घाट की तरफ में कि हम घाट को कंप्लीट बनाएंगे देख रहे हो कितना संदर नजारा है रभू की ऐसी लीला मेरे मोती भीहरी जी की ऐसी लीला श्री कमलाकांदास महाराजी की ऐसी लीला श्री राधारानी की ऐसी लीला कि आज सामने वाले घाट तयार हो चुका है अब हमारा ये वाला घाट तयार हो रहा है कितना संदर नजारा है आप इस चीज को feel करोगा ले और जब ये completely उपर तक बन जाएगा कुंड हमारा पूरी तरीके से तयार है आप को अच्छे से जिसे कहते है ना आने वाले टाइम पर अच्छे से आपको proper समझ में आएगा कि ये कुंड किस तरीके का डिजाइन लेगा और उसके बाद हम कुंड को अंदर से थोड़ा सा और गहरा करनाएंगे फिर हम इसको इसमें पानी भी जो है वो भरेंगे हाला कि जितना पानी आप देख रहे हैं ये नीचे शोत है जिसके वज़े से कुंड अपने आप भरता है और इसकी जो महतलता है वो बनी रहती है लेकिन फिर भी हम पूरी कोशिश करेंगे इसको जितना हो सके थोड़ा सा गहरा करेंगे पांच यो छे इंच और नीचे जाएंगे गहरा करने के लिए कुंड का लेवल करने के बाद में इसमें पानी भरेंगे उसके बाद इसको शुद्धी करन करके आप सभी के लिए हम इसको ओपन कर देंगे आप आईए आचमन नीचे इसनान करिए जो भी आप करना चाहें लेकिन सबसे सुन्दर ये नजारा अभी तो कंप्लीट जबी स्टेप्स बन जाएंगे नीचे वाला घाट त्यार हुए है सेम जैसे वहाँ पर कॉंसेप्ट था नीचे वाला घाट उसके बाद स्टेप्स अब ये बनाया जा रहा है उपर एक और घाट जैसे वहाँ पर वो घाट हमारा सेकेंड वाला घाट बनावा है ऐसे ही यहांपे यह खाठ बनाया जा रहा है और आप सभी को मैं यहाँपे एक चीज भी बताना चाहूंगा यहांपे कुंड के साइडों में कैनिपी बनाई जाएगी यहांपे जो छट्री होते हैं जिसको बुर्ज कहा जाता है वो साइडों में हमारे आ रहा था हमारा कुंड का structure है जो कि अब जैसे कहते हैं आदा तो हमने पार कर लिया है अब आदा और पार हमें करना है उसको और उसके बाद जो important है वो कुंड की जो बॉल देख रहे हैं आप आदी हमने उसको छोड़ दिया था चुड़वा दिया था कि आप इस वाल को अभी ना बनाए क्योंकि हमें काफी काम करना था कुंड के अंदर उस टाइम पर और काम हुआ भी है जैसे भी आई अंदर खुदा ही हुई तो इसलिए हमने वो वाल नहीं बनवाई थी लेकिन उसको भी complete बनवाना है उस वाली वाल को भी उसमें हमारा expense भी आएगा वैसे काफी लेकिन कोशिस जरूर करेंगे हम आप सभी को एक एक अपडेट दें और कारेरे को पूरा खणाने की और वाल भी complete बनवाने के लिए अगर मोती बिहरी जी की किरपा रही श्री कमला का अंदास महरी जी की किरपा रही तो जल्दी इसमें हम कमल यहाँ पर उबाएंगे जैसी महरी जी की इच्छा थी कि इसमें कमल उगे और वो कमल नित्ते मोती बिहरी जी के श्री चरणों में हम यहाँ पर अरपन करें तो व क्योंकि समर से यहां से आप नीला वाला पाइप जो देखेंगे गो हम यहां पर समर सिबर डाला वाए इसमें कुंड में और यहां से पानी ले रहे थे लेकिन अभी दो दिन से लाइट नहीं है तो कुंड का पानी ही लिया जा रहा है कुंड को बनाने में यानि कि जो नीचे सी सोथ है यहां पर कुंड में उसी को استعمال किया जा रहा है कुंड को निर्मान करने लिए ऊप है और बीच में है यहां पर कुंडी लगेगी इसका भी काम अभी होगा. वो भी शेश है अभी मैं आपसे यह कहूँ महां के इस कारो चारु सेवा जरूर कीजेगा यहां पर आने के बाद में अब जो आपको मैंने अभी सामने की तरफ से दिखाया कि कुंड किस तरीके से यहां पर कर रहे हो रहा है आप सामने देखेंगे यह तो completely बन चुका है जितना अभी आप सामने देख रहे हैं अभी नीचे का और हमारे साथ है मिस्त से चले जाएगे अगह तो इसका अगर पूरा उप्र तक देखें इस सीडियो का तो कितने दिन का काम अभी और है यहां साथ फीट और जहां तक याद 70 या 75 feet इसकी length है तो उसके हिसाब से यह काम हो रहा है सामने हमारा जो घाट है उसी concept को यहाँ पर यूज किया जा रहा है उपर के steps कितने बढ़ पाएंगे बिज़र छे steps बन जाएंगे उपर पूरे उपर complete क्योंकि यहाँ पर जगा कम लग रही है मुझे बन जाएंग हम आपको आगे की तरफ move करेंगी क्योंकि यह wall जो मैंने आपको दिखाई थी यह है कुंड की वो wall जो हमने starting में छुड़वा दिया था जिसको क्योंकि यहाँ से JCB और जो भी हमारा material आ रहा है वो कुंड के अदर हम easily पहुचा पारे हैं इस की वज़े से ही अगर यह wall बनी होती तो यहाँ पर आना या फिर यहाँ पर किसी भी चीज से हम पर material पहुचाना वो मुश्किल हो जाता हमारे ले तो जब यह सीडिया complete बन जाएगी उसके बाद यह wall complete यहाँ पर बंद किया जाएगा इसको proper और फिर कुंड हमारा जिसे कहता है completely तयार हो जाएगा तो आप सबी को यहाँ पर मैं बताना चाहूंगा आज है आठ जुलाई और यह है आठ जुलाई का अपडेट आप सबी के लिए के नीचे घाट और यह सीडिया बन चुकी है अप उपर वाला घाट पर काम चल रहा है आज और यह आज यह complete हो जाएगा वाला घाट उसके बाद steps पर यहाँ पर प्रोवाइड गराया और पिछली बार की तरह आपने भी हमारा साथ दिया इस बार तागुर जी की किरपा आप पर बनी रहे और मोती वेरे जी की और आप भी इस परकार और सेवा करते रहें ब्रेज में हमारे साथ जुड़के और हम आपको आगे अपडेट दे रहेंगे जितना काम होगा लाइव के तुरू और वीडियो के तुरू बाकि जितना भी काम आप देख रहे हैं ये समझिए ये वाला घाट आज कंप्लीटली बन जाएगा शाम तक अभी इस टाइम पर तीन बज़े का टाइम है अगर आप ताइम देखेंगे तीन बज़े है वीडियो में आपने जिस परकार देखा के काम कितना हो चुका है अल्मोस्ट नीचे का भी घाट कंप्लीट बन गया है स्टेप्स बन गए हैं अब उपर वाले घाट पर काम चल रहा है वो भी आज कंप्लीट हो जाएगा तो आपसे अब हमरी ये रिक्वेस्ट है कि आप से कुंड का जो कंप्लीट स्ट्रक्शर है वो रेडी हो सके सामयाप को मैंने दिखा दिया है गाट का काम चल रहा है अल्मोस्ट जो उपर वाला घाट है वोबी आज कंप्लीट हो जाएगा और पीछे का जो स्टेप्स वाला काम है वो भी उसके बाद शुरू होगा और बीच में ये पार्ट है यहाँ पे आप स्नान आदी के लिए आच्मन आदी के लिए नीचे जा सकते हैं और परिकर्मा हम जरूर बनाएंगे ठाकुर जी के किरपा रही शुरी कमला का अंदास महरजी के अगर किरपा रही तो परिकर्मा भी बनेगी जल्द ही आप सभी की दुबारा में यही बोलूँगा कि स्क्रीन पे आपको जो डिटेल्स हो रही है यह हमारी बिज धाम सेवा ट्रस्ट के डिटेल्स हैं तो प्लीज सेवा जरूर कीजएगा इस बार क्योंकि कारे बीच में ना रुके और हमें बहुत निराशा होती है कि बीच में हमें सेवाओ क चलते कारे रोखना पड़ता है तो I hope कि आज की अपडेट में आपको अनंद आया हो अच्छा लगा हो अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक करना वीडियो को शेर करना मिलते हैं ऐसी किसे नहीं वीडियो के साथ में तब तक अपना घ्याल रखिए और देखते रहे हैं महीत व्लॉक्स आगे पर इस धाम के वीडियो जासी आते रहेंगे हमारे चैनल पे तो प्लीज मेक शूर के आपने चैनल को सब्सक्राइब किया हो और बैल आइकन को भी जोरो प्रेस करना ताकि आपको सारे मेरे अपडेट मिलते रहें आप मुझे इंस्टा, फेस्बुक, ट्विटर पर जाइन कर सकते होती नोगे लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिल जाएंगे तो आज की वीडियो में बस इतना ही आप सभी को मोतिकुंट से रादे रादे